हलो फेंस नमस्कार कैसे वाप सबाई होग क्या आप लोग अच्छे हूंगे दोस्तो आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि सौधी में हेलफर को कितना सैलरी मिलता है दरसल कई लोग कमेंट्स किये थे तो मैं सुचा इस पे एक वीडियो बनाना चाहिए गाई से वीडियो बनाने का मकसद एकी है कि जो भाई वरकर हैं और सौधी में एज हेलफर आना चाहते हैं उनको रियाल्टी पता चले क्योंकि मैं भी एक वरकर हूँ और वरकर के लिए ही वीडियो बनाता हूँ तो गाई से आप लोग वीडियो पुर्या देखेगा आगे आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ वरकर चैनल परना चलोंको सास्काइबर साथ में गंटी कब लेकर जरूद पेस कर लिजे ताकि आपको बढ़कर से लिएटर वीडियो मिलती रहे तो चलिए वीडियो सुरू करते दोस्तों आप लोग के एक रियाल्टी बता दूँ कि अगर आप ए सोच रहे होंगे कि मैं AC के काम में एज हेलफर जाऊंगा तो हमको AC का काम मिलेगा इलेटिक के काम में एज हेलफर जाऊंगा तो इलेटिक का काम मिलेगा तो गैस ऐसा कुछ भी नहीं है हेलफर के काम में अगर आप आएंगे तो आपसे कोई भी काम करवाया जाएगा अगर कोई एजेंट या ओपीस वाल आपको बोलेगा कि मैं एसी के काम में आज़े हेलफर भेज दूँगा तो बस आपको एसी के काम ही करना पड़ेगा तो गैसे ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं है अगर आप हेलफर में आ जाएंगे तो यहाँ पे आपसे कोई भी काम करवा जाएगा चाहर ताभी उडवाया जाएगा रंबल लवाया जाएगा या खड़ा मरवाया जाएगा लोडिंग अलोडिंग का काम करवा जाएगा आपसे कोई भी काम करवाया जा सकता है आप यह बि पादमी को लगा कि हाँ मैं दो साल में इतना पैसा कमाल हूंगा ठीक है तो एजेंट का काम यह होता है और एजेंट आपसे 17 से जड़ी ले लेंगे आपको साओधी भेज देंगे फिर उसके बाद क्या काम आपको मिलता है क्या करते हैं कैसे राते हैं उससे कोई लेना देना नहीं है ठीक है तो आप जब भी हैजेंट फार आरे हैं साओधी में तो समझकर किसे करियेगा कि यहां पर आने के वात आप आप लोगों को विश्वास करना है नहीं करना है वह आपके उपर डिपन करते है ठीक है? लेकिन तो जो रियाल्टी है उँम में आपर लोगों के साथ सेयर कर रहा हू करते हैं सेलरी की दोस्तों विला कि ग्यारसु द्रहम ऐजे हिलफर बेसिक सॉ Hakim , उसके बाद Overtime होता है थीक है ? तो Overtime का कोई बहुता नहीं होता है कभी Overtime चलता है , कभी नहीं चलता है लेकिन तो आप जबु साउदी आना तो basic देख करके आना कुछ कमपनी होती है जो 700 प्लस 300 साउदी रियाल शैरी देती है यानि कि आपका जब भी लिफ सैरी जोड़ा जाएगा तो 700 के इसाफ से जोड़ा जाएगा यानि कि आपका 700 जो basic salary बनेगा उसके हिसाब से आपका live salary जोड़ा जाएगा अगर आपका 1000 basic salary देदेगा तो आपका 1000 के हिसाब से आपका live salary जोड़ा जाएगा तो इसके लिए 700 आपका basic होता है प्लस 300 खाने के लिए और ticket के लिए company देती है ठीक है तो हर कंपनी का अपना अपना रूल्स होता है तो गाइस एमान के चलिए कि आपका 900 से ले के 1200 सौधी रियाल एज ये हिलफर सेलरी होती है चाहे किसी भी काम में आपाते हैं ये ग्राउंड पे ये विल्कुल रियाल्टी है उसके बाद अबर टाइम होती है हां ऐसा है कि कुछलों का जो बटाइम जलता है तो उनकी सेलरी 1600-1700 रियाल भी याज आती है लेकिन तो वह पूरा एड़ी चोटी का जो लगार के ड्यूटी करते हैं ठीक है 12 गंटा 14 गंटा 16 16 गंटा नाइट डे करते हैं तब जाकर के उनकी सेलरी 1500-1600 रियाल होती है ठीक है ऐसा न क्परियो कंपनी घील्याती है तो गैस एक है रियाल्टी आप लोगोंने कमेंट है तो मैं तो वीडियो बना करकर बता हूं ता कि की आ dawक Share good 0 क्यालाम कुछ भी नहीं करते हैं एजेंट और उपीस वाले बड़ी-बड़ी बाते करते हैं कि हेलफर की साड़ी पंदर सो अठारा सो साओधी रियाल है तो गाय से बिल्कुल जूट है टेक्निक्सियन का तो सड़ी इतना आया नहीं है तो हेलफर को सरवा कहां से मिलेगा ठी हिलफर में आते हैं भी रियाल है खुदा ना खास्ता कंपनी मोबरटाइम नहीं चला तो आपका सरेह बारा तो गीन बहां면 इस से जादे आपका नहीं हो ओबर टाइम लगा करें 20-22 सार कमाएंगे इससे जादे नहीं कमा पाएंगे अगर आप साल-दो साल काम करके आएंगे तो आप वही सेलरी 30,000-35 रुपे कमाएंगे तो मेरे रिसाब से आप लोग काम सीख करके आएंगे तो आपके लिए बेटर है क्योंकि आदमी यहां पे कम अपने तो चला गया है हमको माना करता है आने के लिए जो रियाल्टी है वह मैं आप लोग को बता रहा हूं तो आई हो कि वीडियो को लाइक कर देए चनल को सब्सक्काइब कर दीजे और दोस्तों कि वीडियो के मादर में से जानकारी मिले तो यहां पे आने से पर लोगों सब्सक्राइब करता है नमस्कार मिलेंगे कोई ने जनकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो